Hello students, welcome to homework help by RG. बहुत से बच्चे कमेंट कर रहे हैं कि ANALYTICAL PARAGRAPH WRITING में उन्हें कुछ समझ नहीं आ रहा, किसी को इंट्रोडक्शन समझ नहीं आ रहा, कोई कह रहा है कि बॉडी पार्ट में कैसे लिखें, कैसे पता लगाएँ और कितने ट्रेंड लिखें मिनिमम, किसी को कंक्लूजन की लाइन समझ नहीं आ रही है। तो इसलिए आज आप मेरे साथ ही ANALYTICAL PARAGRAPH लिखेंगे। Learn to write analytical paragraph writing with me. Question आपके सामने है। With the help of the given table, write an analytical paragraph in about 100 to 120 words on rising prices. इस क्वेश्चन में हमें एक टेबल दी गई है जिसमें राइजिंग प्राइसेस के बारे में आपको पैराग्राफ लिखना है। तो ANALYTICAL PARAGRAPH जब भी आप लिखना शुरू करेंगे, क्योंकि इसमें हमें कोई रिटर्न इंफॉर्मेशन नहीं दी गई है, सिर्फ डेटा या चार्ट दिया गया है, तो हम उसको पढ़ के एक रफ नोट्स बनाएँगे कुछ और फिर उनको फाइनल पैराग्राफ में कन्वर्ट करेंगे। आप लोग देख रहे हैं यहाँ पर आपको फूड आइटम्स दी गई हैं, groundnut oil, rice, flour and तुअर दाल। और ये डेटा है फरवरी 2018 से फरवरी 2021 तक। ये सभी जो हैं बेसिक फूड आइटम्स हैं, इन्हें हम स्टेपल फूड आइटम्स भी कह सकते हैं। जब भी आप ANALYTICAL PARAGRAPH लिखते हैं या कोई भी राइटिंग करते हैं तो कोशिश कीजिए कि एक ही वर्ड को रिपीट ना करें। जैसे कि ये राइजिंग प्राइसेस है तो उसकी जगह आप increase in price, increment, hike in price, bounce in price, इस तरीके के सिनोनिम्स यूज कीजिए। तो सबसे पहली चीज हमें क्या पता लगी कि ये क्या है, it is a data for basic food item. दूसरी बात, जब हमने इसको ऑब्जर्व किया, सारी फूड आइटम्स के प्राइसेस बढ़ रहे हैं, तो prices for all are increasing. तो इसमें लिखने के लिए हम सबसे ज्यादा जिसमें इंक्रीमेंट हुआ या सबसे कम हुआ उसको भी ढूंढेंगे और उसको पॉइंट आउट करेंगे। चौथी चीज, जब हम कंपैरिजन करते हैं तो आप या तो परसेंटेजेस निकालेंगे या फिर फ्रैक्शन में लिखेंगे कि 50% इंक्रीज हुआ या वन हाफ इंक्रीज हुआ, 100% इंक्रीज हुआ या डबल हो गया। और इसमें आप सबसे कॉस्टलीस्ट आइटम यानी कि सबसे महँगी आइटम कौन सी है, जैसे यहाँ पे पता लग रहा है कि ग्राउंडनट ऑयल जो है वो पर लीटर सबसे महँगा है और सबसे सस्ता है राइस 30। और इसी तरीके से लास्ट लाइन हो जाएगी कंक्लूजन में हम ये देखेंगे कि राइजिंग प्राइसेस का क्या असर पड़ता है लोगों पर।
स्पेशली गरीबों पर इसका असर पड़ेगा, तो उसे हम कंक्लूजन में लिखेंगे। इंट्रोडक्शन पार्ट में क्या लिखेंगे? जैसा कि मैंने आपको बताया था कि हम लोग इसमें पैराफ्रेजिंग करते हैं, लेकिन यहाँ एक प्रॉब्लम है। इस क्वेश्चन में आपको कोई क्लियर कट लाइन नहीं दी गई है, तो पैराफ्रेजिंग आप लोग कैसे करेंगे, तो ये आपको बनाना पड़ेगा। देखिए ये हमारा डेटा किस बारे में था, द गिवन टेबल शोज, क्या बता रहा है ये, प्राइसेस ऑफ स्टेपल और बेसिक फूड आइटम्स। तीसरी चीज किस टाइम ड्यूरेशन की बता रहा है। तो इन तीनों को मिला के हम एक सेंटेंस बनाएंगे, उसमें हमारा पूरा इंट्रोडक्शन बन जाएगा। The table shows a comparative study of staple food items over a period of 3 years starting from February 2018 to February 2021. Next हम करते हैं बॉडी पार्ट। अब हमने ये तो बता दिया है कि ये प्राइसेस हैं और हमने ट्रेंड पता लगा लिया कि ऑल आर इंक्रीजिंग। उसके बाद हम पता लगाएंगे कि सबसे ज़्यादा इंक्रीज किस में हुआ है या सबसे कम इंक्रीज कौन सी फूड आइटम हुई है। इसी प्रकार कॉस्टलीएस्ट और चीपेस्ट आप लोग पता लगाएंगे। और कंक्लूजन जैसा कि मैंने आपको बताया, तो क्योंकि ये बेसिक फूड आइटम से रिलेटेड डेटा है तो इसका सबसे ज़्यादा इम्पैक्ट जो है वो पुअर पीपल पर पड़ेगा। तो इसलिए हम कंक्लूजन में कुछ इस तरीके से कह सकते हैं कि गरीबों को दो वक्त की रोटी जुटा पाना भी बहुत मुश्किल हो रहा है। तो इस लाइन को आप कैसे लिखेंगे? दो वक्त की रोटी, इसे बोला जाता है a square meal. The rising food prices make it difficult to sustain life for poor and middle class people. कि बढ़ती कीमतों के कारण गरीबों को और मिडिल क्लास लोगों को अपना जीवन बरकरार रखने में बड़ी परेशानी हो रही है। या हम ऐसे कर सकते हैं कि the government must control the prices of basic commodities so that the poor section of society can survive easily. ये जो आपके सामने है ये है एडुकार्ट का SAMPLE PAPER 5 का आंसर। लेकिन अगर आप हमारी पुरानी वीडियो देखेंगे जिसमें मैंने एडुकार्ट को एक्सपोज किया था, वहाँ मैंने बताया कि ANALYTICAL PARAGRAPH का आंसर वहाँ बिल्कुल गलत है। CBSE की किसी भी गाइडलाइन को उसके लिए फॉलो नहीं किया गया है, तो इसे आप मत कीजिए, मैं इसे रिकमेंड नहीं करती हूँ। इसकी बजाय जो आपके सामने पैराग्राफ है, जो हमने अभी ऑब्जर्वेशन की है, उसके बेसिस पे हमने ये लिखा है, आप इसे समझिए और इसे लिखिए। देखिए इंट्रोडक्शन में जो मैंने लाइन बताई थी वो लिख दी। According to the given data, the prices have been rising steeply.
Flour prices have almost doubled in just three years. Flour के जो प्राइसेस थे 18 रुपीज़ था पहले 2018 में और 21 आते आते वो 36 हो गया। तो 18 से 36, 18 टू ज़ा 36 होता है, ये ऑलमोस्ट डबल हो गया। तो इसलिए हमने लिख दिया कि it has almost doubled in just three years. Tuar dal prices demonstrated two by third price hike. तुअर दाल का भी अगर आप कंपैरिजन करेंगे तो उसमें ऑलमोस्ट 67% की तेजी है, तो 67% को आप टू बाय थर्ड भी लिख सकते हैं। Although rice is the cheapest commodity, rice आज की डेट में 2021 में सबसे सस्ता है, लेकिन it showed a rising tendency of 50%। आप लोग यहाँ पर ये ध्यान रखिए कि मैं सेम वर्ड्स यूज नहीं कर रही हूँ, मैं कहीं राइजिंग बोल रही हूँ, कहीं हाइक बोल रही हूँ, कहीं इंक्रीमेंट बोल रही हूँ, इसी तरीके से आपको लिखना है। In February 2021, oil is the costliest among all food items with an upward trend of more than 40% in prices. Oil जो था 2018 से अगर कंपेयर किया जाए तो 2021 आते आते उसमें 40% से ज़्यादा की तेजी आई है और इस टाइम पर वो बाकी सब फूड आइटम्स में सबसे महंगा है। तो ये हमने ऑलमोस्ट जितना हमें डेटा दिया गया था सब कुछ यहाँ पर डिस्कस कर दिया है। सीबीएसई की गाइडलाइंस में कहा गया है कि आपको चार ट्रेंड मिनिमम बताने हैं। अगर आप एक ही ट्रेंड को लंबा खींचते जाएंगे तो आपको मार्क्स नहीं मिलेंगे। आपको चार ट्रेंड मिनिमम मेंशन करने हैं और अगर वर्ड लिमिट अलाउ करती है तो आप ज़्यादा भी लिख सकते हैं। कंक्लूजन में टू समराइज, कि इस सारे को समराइज मतलब शॉर्ट में करते हुए हम बता रहे हैं। Hike in basic food prices mean the poor cannot afford even one square meal. कि खाने की वस्तुओं में तेजी आने की वजह से जो गरीब लोग हैं वो दो वक्त की रोटी नहीं जुटा पा रहे हैं। The government must control the prices of essential commodities. तो आपने देखा कितना आसान था ये, सिर्फ इसको थोड़ी प्रैक्टिस की ज़रूरत है आपको। आप इस तरीके से जाकर essayShout डॉट कॉम पर क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कीजिए, वहां पर हमने इतने एग्जाम्पल्स दिए हुए हैं और सीबीएसई के न्यू पैटर्न पर बेस्ड आपको अनसीन पैसेजेस और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन सभी दिए जा रहे हैं। ज़रूरत है तो आपकी तरफ से प्रैक्टिस करने की। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक गुड बाय।